वेल्कम बेक टू एक लव्या स्टडी पॉइंट एंड आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को क्लास 12 की हिस्टरी से जो आपका थर्ड चैप्टर है किंग शेप्ट कास्ट एंड क्लास इसके जो वन लाइनर short, very short, long questions सब कुछ करवाने वाला हूँ जो भी आपके board exam के लिए most important है और साथी साथ आपके midterm exams के लिए भी काफी जाता important होंगे इतने भी questions अंदर करवाए जाएंगे सो चलिए फिर वीडियो को start करते हैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई query हो तो आप मुझे instagram पे message कर सकते हैं मेरा username आप सभी के सामने लिखाई हुआ है जैसे ही मुझे time मिलेगा मैं आपकी query का reply करने की पूरी कुशिश करूँगा और अगर आप हमारा telegram channel join करना चाते हैं class 12 ESP new group सर्च मारके आप हमारे telegram group को भी join कर सकते हैं और अगर आप notes पढ़ना चाते हैं इस chapter के तो आप हमारी website www.eclaviastudypoint.com को visit करें और यहाँ पे आपको notes मिल जाएंगे और इसी वीडियो की easy explanation देखने के लिए इस वीडियो के description में जाएं वहाँ पे आपको link provide करवा दिया जाएगा तो आएए देखते हैं फिर आज का मारा पहला question क्या है So question 1 है who was the editor of the present edition of the महभारत So महभारत का जो present edition है उसके जो editor है वो VS सुक्तांकर है जोकि Sanskrit के काफी अच्छे scholar है और how much time taken to complete this project यह जो critical edition तयार हुआ महभारत का इसको complete होने में 47 years लग गए How many forms of marriages were found? कितने तरीके की शादियां होती थी So 8 तरीके क्यों होती थी इस में से जो starting की 4 होती थी उनको consider to be best ठीक है बाकी की जो ending poor है वो गलत मानी जाती है The book Mrich Chakattika was written by which writer? कौन से writer ने Mrich Chakattika को लिखा? शुद्रक ने लिखा Petri Lini से आप क्या समझते हैं? So Petri Lini means trashing descent from father to son, grandson and so on Petri Lini में क्या होता है? कि सबसे पहले जो है आपके father है फिर उसके son है, फिर उसके son है सिरफ यहाँ पे males को ज़्यादा importance दी जाती है Petri Lini में इसका उल्टा होता है, mother फिर उसके बाद mother, उसके बाद mother यहाँ आप कह सकते हो, कि मतलब mother से अपनी, अगर हम descendancy अगर जोड के देखते हैं तो Petri Lini हो जाता है What do you understand by exogamy marriage type? So exogamy का मतलब है, जब आप अपनी unit से अपनी, outside जा के अगर आप marriage करते हैं तो वे exogamy है फिर है, what sources are used by historians for understanding of social changes? So historians कौन से sources यूज करते हैं वो textual traditions देखते हैं inscriptions वगरा को देखते हैं And ninth question है, how historians classify the content of महाभारत? यह important question है, महाभारत के content को दो parts में divide करके देखते हैं historians एक तो narrative है और एक didactic है narrative का मतलब है जिसमें stories है ठीक है, और didactic का मतलब है social norms वगरा और ज्यान की बाते ज़्यादा हैं तो narrative and didactic दो parts में यहापे divide करके महाभारत को देखा जाता है फिर है, which elements are considered by historians when they analyze textbook किसी भी textbook को analyze करते time historians किन बातों का ध्यान रखते हैं they examine whether the text were written in which language, language देखी जाती है उसका time period देखा जाता है कितना पुराना text है उसकी audience देखी जाती है, किस के लिए लिखा गया author देखा जाता है, किस ने लिखा किस type का text है kind of text, यह कुछ 3-4-5 बातें देखी जाती है, जबी भी कोई historian अगर analyze करता है किसी भी textbook को फिर आता है, what was the ancient tamilkum in tamilkum there were several chiefdoms, ठीक है, around 2000 years ago, आज से 2000 साल पहले tamilkum के अंदर बहुत सारे chiefdoms आते थे तो यह हो जाएगा फिर next question है, what rules did the dharm sutras and dharm शासras contain about the ideal occupation in the four varanas चार varanas के लिए क्या occupation बताय गया था, धर्म शास्त्र और सूत्रों के अंदर यह हमें बताना है सो ब्राह्मन्स, सबसे पहले आते हैं इस पे, ब्राह्मन्स के लिए यह बताया जाता था, कि इनको study करनी है, और वेदास की teaching करनी है, sacrifices परफॉर्म करने हैं, गिफ्ट ले सकते हैं, जो गिफ्ट है, मतलब ठीक है, दे सकते हैं, फिर उसके बाद आता है शत्रियाज, शत्रियाज का काम क्या था, कि वारफेर में engage रहना, प्रोटेक्शन करना, लोगों की justice करना, वेदास की study करना, sacrifices परफॉर्म करवाना, सो यह का काम हुआ करता था, और फिर, the last three occupations were also assigned to the Veshya, Veshya जो है, वो craft, trade, agriculture, इसमें लगे रहते थे, ठीक है, यही उनके लिए ideal occupation था, and शूद्र जो थे, उनका एक ही काम था, सभी को serve करना, सभी की service, ठीक है, so, जो higher three वरनाज हैं, उनकी service करना, उनको serve करना, so, I hope, आपको यह question स his contribution in understanding the Mahabharat, Mahabharat का critical edition, इन्होंने ही तयार किया था, and Vyya Suktankar was a famous Sanskritist, यानि की काफी अच्छे scholar थे, संस्कृत के, and under the Suktankar, a team prepared the critical edition of Mahabharat, इनी के, मतलब, leadership में, जो इनकी team थी, उन्होंने मिलकर, Mahabharat का critical edition मनाया, critical edition का मतलब है, जिसमें pros, cons, सब कुछ quality, उसके अंदर जो गलतियां हैं, जो भी कुछ होता है, सब analyze किया जाता है, collecting Sanskrit manuscripts of the text, इन्होंने Sanskrit manuscripts जितनी भी मिली, Mahabharat की, उन सभी को collect किया, and written in a variety of scripts, जो अलग-अलग scripts में लिखी थी, ultimately they selected the verses that were common to most versions, जादातर versions में जो common verses थे, उनी को यहाँ पे इन्होंने consider किया, and published these in several volumes, और फिर इन्होंन में Mahabharat के final edition को publish किया, बहुत सारे volumes के अंदर, 13,000 pages से भी जादा की थी वही है, what were the term of gothras, ठीक है, what were the rule of the gothras, गोतर क्या था, देखो, each gothr was named after a Vedic seer, कोई Vedic rishy होता था, उसी के नाम पे gothr होता था, ठीक है, kashyap हो गया, जैसे की, ठीक है, bregu हो गया, and all those who belong to the same gothras, ठी rules क्या होते थे, देखो, गोतर का सबसे important rule ही होता था, कि जो women होती है, उसको अपनी शादी के बाद अपने father का गोतर छोड़ना पड़ता था, अपने husband का गोतर adapt करना पड़ता था, sorry, adopt करना पड़ता था, ये सबसे important, सबसे main rule था, second rule आता है, same gothras, आप marriage नहीं कर सकते, ये काफी जादा important, गोतर के, जो है rules थे, तो आपको याद रखने है, why were mothers important in satvahana rule, satvahana rule के अंदर mothers की importance क्यों थी, satvahana rules, ठीक है, rulers were identified through metronymics, ये अपने माता, अपनी mother के नाम से जाने जाते थे, although this may suggest that mothers were important, ठीक है, हमें नाम मिलते हैं, गौतमी पुत्र, सिरी सत्किनी, गौतमी पुत्र, वसीथी पुत्र, ठीक है, तो ये क्या है, इनकी mothers के नाम है, जिनसे ये नाम स्टार्ट कर रहे हैं, so we can say that, mothers were important in satvahana rule, आगे बढ़ते हैं, describe the duties of chandals, chandals की क्या duty थी, अब ये हमें बताने हैं, सो भई chandals को village के outside रहना पड़ता था, use discarded utensils, जो फैंके हुए utensils, बढ़तन होते थे, वो chandals को use करने पड़ते थे, wear clothes of the dead, मरे वे लोगों के कपड़े पहनने पड़ते थे, और जो iron की ornaments होते थे, वो इनको पहनने पड़ते थे, डालने पड़ते थे, they could not walk around in villages and cities at night, रात के समय इनको मना था, villages और cities में walk करना, and they had to serve as executioners and dispose of the bodies of those who had no relatives, किसी के relative नहीं है और अगर कोई मर गया है तो उनकी body को जलाना, उनको दफनाना, जो भी काम होता है वाई, ending का, वो चंडाल्स करते थे, फिर उसके बाद अगला question है, discuss whether the मावारता could have been the work of a single author, क्या मावारत को किसी एक single author ने लिखा, यह हमें बताना है, so probably composed by chariator, यानि कि जो chariators होते थे, जिनको हम सूत भी कहते हैं, bards कहते हैं, यह क्या करते थे, kings के साथ जाते थे warfare में, और वहाँ पर फिर लिखते थे, जो भी वहाँ वहाँ पर देखते थे, जो वह और चलती थी, from the 5th century BCE, 5th century BCE से माना जाता है, ब्राहमन्स ने यह पूरी story लिखना शुरू करी मावारत की, and also possible that the upheavals that often accompanied the establishment of these states, so where old social values were often replaced by new norms, and another phase in composition, बहुत एक और यहाँ पर फेज आता है, यह 200 BCE से 200 CE के बीच का, जहाँ पर बहुत सारे मनुस्मिर्थी वगेरा से भी, और जो ब्राहमने निकल जो टेक्स्ट थे, उनकी भी बहुत सारे चीज़ें उठाके इसमें डाल दी गई, so मावारत के अंदर एक लाग से भी उपर श्लोक हो चुके हैं, ठीक है, अभी currently, how is मावारता dynamic text, so मावारत किस तरीके से एक dynamic text है, यह हमें बताना है, so देखिए, एक तो इसके अलग-अलग versions है, ठीक है, variety of languages में, several stories that originated in specific regions, भारत बहुत बढ़ा है, भारत के अलग-अलग regions में से अलग-अलग story निकलती हैं, मावारत की फिर उसको final story में add किया गया, at the same time the central story of the epic was often retold in different ways, और जो central story है मावारत की उसको कई तरीके सरी टोल्ड किया गया, जैसे कि drama वगरा में, sculptures वगरा में हमें देखने को मिलता है, different phases in the composition of मावारत, मावारत का composition इसके भी different phases रहे हैं, ठीक है, दीरे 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 इसका development हुआ है, तो यह जो मैंने questions आपको बताए हैं, इसके बाहर से शायदी कोई question बनता है, मैंने आपको सारे important questions बता दी हैं, ठीक है, अगर आपको इस chapter की explanation देखनी है, तो इसी वीडियो में हम description में link देदेंगे, आप वीडियो को देख लेना आपका काम बन जाएगा, अगर वीडियो पसंद आई हो, तो चैनल को subscribe करना ना भूले, जादा से जादा वीडियो को like करें, और जादा से जादा comment करके बताएं, वीडियो कैसी लगी, और वीडियो को जादा से जादा share करें, जै हिंद जै भारत, बहुत बहुत शुक्रे आप से,